दोस्तों, जैसा कि हम डिस्कस कर रहे हैं about the second administrative reforms commission, उसमें हम पब्लिक ऑर्डर के बारे में पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। हमने सबसे पहले देखा कि किस तरीके के पुलिस स्ट्रक्चर को हम चाहते हैं, किस तरीके का आज एग्जिस्ट कर रहा है और प्री इंडिपेंडेंस हमारा पुलिस स्ट्रक्चर, उसकी फंक्शनिंग किस तरीके की थी। In this lecture we will be going to talk about the differences between the public order, between the law and order and between the security of state. Generally दोस्तों क्या होता है कि हम लोग पब्लिक ऑर्डर और लॉ एंड ऑर्डर के बीच में डिफरेंशिएट ही नहीं कर पाते। इनफैक्ट हम तो क्या, हमारा पुलिस सिस्टम ही डिफरेंशिएट नहीं कर पाता। मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा एग्जांपल्स के थ्रू, मगर उसके पहले एक बहुत ही फेमस कोट हमारे एपीजे अब्दुल कलाम साहब के द्वारा, अगर रियल क्रिमिनल्स को हमारी सोसाइटी में छोड़ दिया गया विदाउट पनिशमेंट बहुत सालों तक, तो इसको क्रिमिनल जस्टिस का डिले माना जाएगा, क्योंकि क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के थ्रू ही with the due process of law real criminals को पनिश किया जाता है। And up to the capital punishment, हमारे यहां आज भी कैपिटल पनिशमेंट दी जाती है, अजमल कसाब अगेन। इसी के साथ में खैर वो टेररिस्ट था, उस पर अभी नहीं जा रहे। तो यहां पे दोस्तों अगर हमारा एक क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम फेल होता है पनिश करने में क्रिमिनल्स को, तो it will certainly and indeed result in multiplication of people taking to criminal acts, क्योंकि फिर उनको डर नहीं रहेगा, आराम से क्राइम करो क्योंकि आपको पनिशमेंट तो मिल नहीं रही है। तो ये एपीजे अब्दुल कलाम साहब का मानना था, और ऐसे बहुत से थिंकर्स आपको मिल जाएंगे जब अगर आप कोट पढ़ना चाहो तो। तो यहां पे हम डिफ्रेंशिएट करना शुरू करते हैं law and order, public order and security of state को। थोड़ा सा फनी बनाने की कोशिश करता हूं उसको। देखो दोस्त, लॉ एंड ऑर्डर का मतलब क्या होता है? जैसे अगर मैं आपको एग्जांपल दूं प्रोटेस्ट का, तो आप मुझे ये बताओ कि प्रोटेस्ट करना अलाउड है हमारी कंट्री में या नहीं है? अलाउड है, मगर अलाउड नहीं भी है। अलाउड इसलिए है क्योंकि ये हमारा राइट है प्रोटेस्ट करना, but if you are disturbing the public order तो आपको प्रोटेस्ट करने से रोका जा सकता है। That mean with certain exceptions you are allowed to do a peaceful protest. ये हमने समझ लिया। अब ये जो प्रोटेस्ट होता है दोस्तों, कई बार इस प्रोटेस्ट को पुलिस आके रोक देती है। जैसे अगर मैं आपको बहुत ही क्लासिक एग्जांपल इसका देने की कोशिश करूं तो वो है शाहीन बाग का, शाहीन बाग केस। ये किसके लिए था आप सब जानते हो, मैं भी जानता हूं, citizenship amendment act. Now I am not talking about whether this is constitutional, whether this is not constitutional, ये बिल किसके लिए था, ये क्या था, ऑफ कोर्स नॉट। मैं यहां पे बात कर रहा हूं सिर्फ प्रोटेस्ट के लिए। दोस्तों होता कुछ यूं है, शाहीन बाग में पीसफुल प्रोटेस्ट चल रहा होता है। माइंड अगेन बता रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं प्रोटेस्ट के बारे में। शाहीन बाग केस का जो प्रोटेस्ट था वो बिल्कुल पीसफुल था, मगर फिर होता कुछ यूं है कि कुछ छुटभैये नेता आते हैं या चिंटू जिनको हम बोलते हैं, वो आते हैं, वो रुकूस क्रिएट करते हैं चौराहों पे जाके, वो बसेस को रोकना शुरू कर देते हैं और थोड़ी वायलेंट एक्टिविटी करना शुरू कर देते हैं।
यहां पे आपको देखने की जरूरत है, जब ये एक्टिविटी शुरू होती हैं तो क्या होता है कि ये प्रोटेस्ट एक वायलेंट रूप ले लेता है और ये वायलेंट रूप से पुलिस को ऐसा लगता है कि एक रायट जैसी सिचुएशन ना बन जाए, जिस कारण से कि इसको Public Order का हवाला देते हुए इस प्रोटेस्ट को रोक दिया जाता है। तो आपको यहां पे एक चीज समझ में आई कि प्रोटेस्ट जो आपका राइट था, मगर वो रायट में, राइट और रायट में कंफ्यूज मत हो जाना, हम सब जानते हैं ना प्रोटेस्ट करना राइट था, तो जो आपका रायट था वो रायट में कन्वर्ट ना हो जाए, पुलिस को ऐसा लगा, जिस कारण से उन्होंने इस प्रोटेस्ट को रोक दिया। अब यहां से आप समझने की कोशिश करो थोड़ा सा कि लॉ एंड ऑर्डर आपको क्या देखने को मिला। फिर दोस्तों लॉ एंड ऑर्डर की जो सिचुएशन होती है वो होती है, अगर मान लो कि कोई दो ग्रुप आपस में कहीं पे लड़ लिए, एक विलेज हो सकता है, किसी डिस्ट्रिक्ट में दो ग्रुप लड़ लिए, कुछ लोग लड़ लिए, ऐसा समझ लो, ये होता है लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन। जैसे यहां पे कुछ लोगों ने जब रुकूस क्रिएट करना शुरू किया, जब यहां पे कुछ लोगों ने टायर जलाना शुरू किए, इस तरीके के जो एक्ट्स हैं वो लॉ एंड ऑर्डर में आते हैं। मगर मान लो कि कुछ ग्रुप्स या ये जो दो ग्रुप हैं, यही दो ग्रुप एक कम्युनल इशू पे लड़ रहे हैं। मान लो जो हमारे यहां सबसे ज्यादा होता है हिंदू मुस्लिम डिवाइड के कारण हिंदू और मुस्लिम ग्रुप्स लड़ रहे हैं, तो अगर ये आशंका होती है कि ये लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन Public Order में तब्दील हो सकती है, मतलब कि ये एक इतना बड़ा इशू बन सकता है, ये एक ऐसा कम्युनल डिवीजन, ऐसा कम्युनल राइट क्रिएट कर सकता है, विलेज से उठ के डिस्ट्रिक्ट तक, डिस्ट्रिक्ट से उठ के पूरे स्टेट में फैल सकता है, तो इसको वहीं की वहीं Public Order घोषित करके हमारे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट साहब के पास पावर आ जाती है कि वो बहुत सारे सेक्शन 144 इंपोज कर सकते हैं और भी बहुत सारे चीजें इंप्लीमेंट करके इसको रोक सकते हैं। तो डिफरेंस क्या समझा हमने लॉ एंड ऑर्डर और Public Order के बीच में, कि लॉ एंड ऑर्डर को आप बहुत छोटे स्तर पे देखोगे, मगर अगर आपको आशंका हो और ये अगर बहुत मासिव लेवल पे फैल रहा हो तो उसको आप Public Order बोलोगे। और अगर ये रायट इतना बड़ा हो जाए कि ये Security of State पे थ्रेट पड़ जाए, जो कि मतलब हमारे देश पे थ्रेट आ जाए, इसको बोला जाता है Security of State. अब दोस्तों आपका सवाल ये होगा कि हमको जानना जरूरी ही क्यों है कि लॉ एंड ऑर्डर और Public Order में डिफरेंस होता क्या है। मतलब अगर दंगा हुआ या दो ग्रुप लड़े, चार ग्रुप लड़े, हमें उससे क्या है, हमें तो सीधे मान लेना चाहिए कि Public Order डिस्टर्ब हुआ है और उस चीज को रोक देना चाहिए। नहीं, यही एक सबसे बड़ा डिवीजन है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो हमारे यहाँ पे पुलिस कमिश्नर साहब होते हैं उनको बेसिकली टारगेट दिया गया है कि वो ये जो छोटे-छोटे लॉ एंड ऑर्डर के इशू है, ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ये। हमारी जो पुलिस सिस्टम है उसको जो रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है वो दी गई है लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने की।
वहीं अगर हम डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट साहब की बात करें तो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट साहब को रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है Public Order मेंटेन करने की। आपको समझ में आया डिफरेंस क्या है कि लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन जब तक बनी हुई है, मतलब कि कोई टायर जला रहा है, कोई रुकूस क्रिएट कर रहा है चौराहे पे, तो पुलिस एक्शन में आए। जब तक डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट साहब एक्शन में ना आए, जब तक ये law and order public order की प्रॉब्लम ना बन जाए, क्योंकि उसके बाद आपको उस पूरे प्रोटेस्ट को ही रोकना पड़ जाएगा। तो दोस्तों मैं जानता हूं कि आप एक पर्सपेक्टिव तो समझ गए, law and order, public order और Security of State में क्या डिफरेंस होता है। अब मैं आपको दूसरा पर्सपेक्टिव समझाता हूं। देखो, एवरी सिचुएशन जहां पे भी Security of State थ्रेटन होगी, ये अपने आप में एक Public Order का इशू बन जाएगा। उसी तरीके से अगर कोई सिचुएशन Public Order को हिला रही है तो वो अपने आप एक इशू बन जाएगा लॉ एंड ऑर्डर का। क्योंकि देखो ना, आसान सी बात है, कोई भी इशू Public Order बन सकता है क्या जब तक वो लॉ एंड ऑर्डर का इशू ना हो? नहीं बन सकता। क्योंकि हमने क्या देखा, Public Order जब भी बनेगा ना, जब छुटभैये नेता बहुत सारे हो जाएंगे, हर विलेज से उठने लग जाएंगे, तो वो Public Order बन जाएगा। मगर इस Public Order के लिए छुटभैये नेता तो लगेंगे। इसका मतलब जब भी Public Order बिगड़ेगा तो लॉ एंड ऑर्डर तो आपका बिगड़ चुका है। इसीलिए in all situations which lead to public disorder it is necessary that law and order problems are also existing. मगर यह ध्यान रखना है कि लॉ एंड ऑर्डर अगर बिगड़ रहा है तो जरूरी नहीं है कि Public Order भी बिगड़ रहा हो। हम क्या समझ रहे हैं कि Public Order अगर बिगड़ा तो लॉ एंड ऑर्डर जरूर बिगड़ेगा, मगर हमने ये देखा कि लॉ एंड ऑर्डर बिगड़ा, इसका मतलब ये जरूरी नहीं है कि Public Order भी बिगड़ रहा हो। तो दोस्तों यहां पे मैं उम्मीद करता हूं आपको पूरी तरीके से difference between the law and order, जो कि छुटभैये नेता आपसे आप रखोगे, Public Order जो कि मासिव लेवल पे हो जाए, और Security of State जो कि पूरे देश पे सवाल उठने लग जाए, इसका डिफरेंस आप समझ चुके हो। अगर हाँ, शेयर जरूर करना वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाना। Also stay tuned with me for the future lectures on public order, and in the end keep shining, have a good day.